असलाम अलेकुम वीवर्स मैं हूँ बुश्या और आज मैं आपके लेकर आई हूँ एक यमी सी रेसिपी जिंजर चिकन नूडल बिल्कुल रेस्टुरेंट स्टाइल में तो फिर चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं एक बड़ी सी देख ची है मैंने पानी गरम करने के लिए रख दिया है अब मैं इसमें एड़ कर रही हैं सॉल्ट और आप मैं डालूंगी इसके अंदर ओयल ओयल मैं इसे डालूंगी ताकि नूडल्स आपस में पकते हुए चिपके नहीं अब मैं इसके अंदर नूडल्स शामिल करूंगी पूरा एक पैकेट लिया है मैंने इसको 12 से पंद्रा मिनट के लिए मैं पकाऊंगी इस जादा मैंने नहीं पकाना जादा पकाऊंगी तो यह नरम हो जाएंगे और फिर हमारे नूडल्स अच्छे नहीं बनेंगे 12 मिनट के बाद मैं इसको चेक करूँगी जैसी ये बॉयल होते हैं मैं इसका पानी स्ट्वेन करूँगी फिर टेब वाटर से इसको वाश करूँगी फिर मैं इसके ओपर तेल रिजल करके साइट पर रख दूँगी कडाई मैंने रख दिये गरम करने के लिए अब मैं इसमें तेल एट कर रही हूँ कडाई गरम होनी जरूरी है इसके लिए इसमें एट करूँगी चॉप गार्लिक और चॉप जिंजर इसको हलका सा स्टर फ्राइ करूँगी मैं चॉप जिंजर मैंने ज्यादर डाले और फ्लेम मैंने तेज रखा है इसके अंदर अब मैं इसके अंदर चिकन एट कर रही हूं चिकन एट करने के बाद मैं इसको लाइट सा इस्टर फ्राइ करूंगी अब मैं इसके अंदर सीजनिंग करूंगी सबसे पहले इसके अंदर मैं सॉल्ट डालूंगी फिर इसमें डालूंगी मैं वाइट पेपर अब फिर साथ ही मैं इसके डालूंगी रेट चिली फ्लेक्स और मैंने डाला है ब्राउन चूगर मैं थोड़ा साइट पे कर रही हूं इसको थोड़ा सा केरेमलाइस करूंगी, केरेमलाइस करने से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा एन्हांस होगा, अब फिर उसके बाद मैं इसको मिक्स कर लेती हूँ. अब इसके अंदर में कुछ वेजटेबल एड़ करूंगी, केरेट, ग्रीन अनियन बल्ब्स, अब इसके अंदर मैं एड़ करूंगी, ओइस्टर सॉस, और डार्क सोया सॉस, अब मैं इसको मिक्स कर लेती हूँ. अब इसके अंदर मैं कैपसिकों हैड़ कर रही हूँ. कैरेट के साथ मैंने शिमला मिर्च इसलिए नहीं डाली थी, अगर मैं डाल देती तो कलर इसका खराब हो जाता है। अब मैं इसके अंदर आड़ कर रही हूँ, जूलियन कट जिंजर। अब एट कर रही हूँ मैं नूडल, देखें कितने जबर्दस अच्छे होते हैं हमारे नूडल्स. मैं इसको अच्छे से टॉस कर लूँगी ताकि जितना मैंने सॉस डाला है सारे में कवर हो जाए। लास्ट बट नॉडलीस इस पर मैंने डाली है रेड चिली और हमारा हीरो इंग्रीडियन्ट जिंजर। इसको आपके सामने सर्फ करके दिखाती हूँ, आपने भी एक अच्छा सा बोल लेना है और अच्छे से इसको सर्फ करना है। यह देखे हमारी डिश को फाइनल लुक। कितना जबर्दस आया है यह। बहुत टेस्टी बनेगा। घर में आप लोग इसको इंजॉय कीजिए। बिल्कुल रेस्टुरेंट फ्लेवर आपको मिलेगा। एक दफ़ा जरूर इसको ट्रॉय करें। अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुझे दुआओं में याद रखिए। बहुत बहुत शक्रिया। अगर आपको में अग मुझे याद नाल झाल झाल कर दो भाल अबना है प्रवाल लुबालो शालो करते हैं खब धुर्ट सब्साइब कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो opinions मैं दो कर दो कर दो करताइ grupp है कर दो कर दो… कर दो दो कर दो । । । । । । । कर दो है कर दो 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 कर दो कर दो हुआ है जड़ निया नियांग नियांगों में तीपटान करता हैं अबनाटे साहिब और अबनाटे साहिए है झाल कर दो कर दो दो कर दो बड़िये इस नहीं अवार जड़रा नहीं कर दो में शुझेखर्ग शुझे में जुझेखर्ग दो भाज पर दो रदी कि आया। झाल झाल प्रण खर्टेध Singapore कर दो दो हुआ है झाल कर दो याज है कुट अजब टो हम ठि महीं कार्टिछ आग। पलुख सेहें जड़ हमें सरह के सकत्राओ को पलुख सकत्राओ के साथ सेटें म 믹лबब और ship पसे घ्मारो से का अास करें टुर्द कर दो नो जुद्ट कर दोगए, जब सो करें, कि भी एफ मिटेंस्तों तरेमी कर दो खब कर दो कर दिए हॉपान दोने सुखष हैं, मुटेंस्तों परोड़्ति प्रेट। हुआ हुआ है ली टीजब्नी assessments लीजब आसे, लीजब्नाज़ आसे, लीजब्नी सेक भाइफ जैं सिर्म्नाजस झाल झाल कि अपने कि अपने कि अपने कि अपने कि अपने को यदान कि अपने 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 कि अपन प्रफब रखर दो प्रफश चाहिए दो प्रबबने शर्फट चाहिएर नहीं है स्ट्टी नग्लेश ऑ्लेशा है的 जो एका उर लगता है झाल, प्लेश नगज प्लेशने प्लेश स्ट्टी सेन है लाग भी कर दो हमारी है प्रभाइब एन प्रजाने लाँ आप है कि अप्राइब आप है भी आप है कि अप्राइब आप है कि अप्राइब रगा है झाल झाल मार्ष्टन टो जो जो खादे बना में नहीं दो जो जो जाने को जो कर दोंगा, जो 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 कि एक जो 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 प्रिग भी में से अलेडियों झाल见 न सकत अ आचिवे कर दो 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 हुआ है आपके पारी के रहाँ है, कर दो पार आपके पारी के अपके अपके हाँ, कर दो दोगा है. जो पुटूम पर लोगा नॲोगश को नहीं परोगा जैज हरा नहीं, भी खाहीं को बड़ाँ लो रब हमते हैं, उड़ाई भी जपार काना जा घँटाईMore टाजाँ कि अब जब साओया सब्सक्राइब, दगता हैं, बीज़ाँ दंछाबगा एंगा नहीं, चाहीं पर टाझ प्रटेंग प्रावा प्रावार कर दो कर दो नहीं है अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरी वीजियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मुझे दुआओं में याद रखिए, बहुत बहुत शुक्रिया अस्सलाम अलेकुम विवर्स मैं हूँ बुश्रा और आज मैं आपके लिए फूड मर्चन से लेकर आई हूँ एक बहुती फुल फ्लेवर्ट रेसिपी मैं बना रही हूँ टुमेटो पहने पास्ता विजूसी ग्रिल चिकन तो फिर चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले चिकन की मैरिनेशन करूँगी इसमें एड करूँगी सॉल्ट वाइट पेपर पाउडर रेट चिली पाउडर पेपरिका पाउडर और गार्लिक पाउडर डाल के इसको मिक्स कर लूँगी फिर इस पे ओलिव ओल ड्रिजल करके 10 से 15 मिनट के लिए मैरिनेट होने के लिए रख दूँगी टूमेटो पेवरे बनाने के लिए टूमेटो इसको 5 तू 6 मिनट के लिए बलांच कर ले और फिर इसका छिलका उतार के ब्लेंट कर ले अब मैं टूमेटो सॉस बनाऊंगी इसके लिए सबसे पहले ओलिव ओल में चॉप्ट अनियन डाल के सौटे कर लूँगी अब इसमें आट करूंगी चॉप्ट गार्लिक सौटे करें अब मैं तूमेटो अच्ट कर लेदेने ने चॉप्ट अनियन और गार्लिक साटे हो गया है अब मैं इसमें आट करूँगी टोमाटो प्योरे अब इसे थोड़ा कुक करके फिर इसकी सीजनिंग करूँगी इसमें आट करूँगी सॉल्ट, रेड चिली फ्लेक्स ड्राइड बेजल ब्लेक पेपर पाउडर और टोमेटो पेस डाल के इसको कुक करूँगी टोमेटो पेस की जगह आप केचप भी यूज़ कर सकते हैं तमाम चीजों को मिक्स करके थोड़ा कुक करूँगी और ये हमारी टोमेटो सॉस तयार है अब पैने पास्ता को बॉयल करने की तयारी करती हूँ पैन में पानी डाल करके इसमें नमक और ओयल एट कर लिया है पानी जैसे ही बॉयल होगा उसमें एट करूँगी पैने पास्ता पास्ता ओल जेंटे हो गया है अब इसको स्ट्रेनर से चान लूँगी और फिर इस पे ओल रिजल करके साइट पे रख दूँगी अब बारी आती है चिकन को ग्रिल करने की मैरिनेटिड चिकन को प्री हिटेड ग्रिल पर रख कर चार से पांच मिनट के लिए चिकन को ग्रिल कर लूँगी जब चिकन पर ग्रिल मार्क्स आ जाएंगे तो फिर दूसरी साइड भी इसी तरह से ग्रिल कर लूगी अब तयार टुमेटो सॉस में पहने पास्ता एट करूंगी और सॉस में पास्ता को प्रॉपरली कवर कर दूंगी इसके ओपर स्प्रिंकल करूंगी पामिजान चीज अगर आपके पास नहीं है तो इसमें आप एट कर सकते हैं चैडर चीज अब इसमें मौजरेला एट करूंगी अब आपको इसको सर्फ करके दिखाती हूँ पास्ता को प्लेट में निकाल करके इसके ओपर स्प्रिंकल करूंगी पामिजान चीज और मौजरेला चीज और इसके ओपर रखेंगे हम अपना ग्रिल चिकन उसके मैंने स्लाइस कर लियें कैफे स्टाइल टेस्ट और कैफे स्टाइल सर्विंग के साथ बहुती मज़ेदा ग्रिल चिकन टोमेटो पैने पास्ता तयार है इसे गरम गरम सर्फ करें ये एक बहुती फ्लेवर्सम डिश है अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरी वीजियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मुझे दुआओं में याद रखिए बहुत बहुत शुक्रिया